हाई गाइस बहुत बहुत सफागत है आपका मेरे चैनल बनाथी टैक में तो चली आई वीडियो शूट करते हैं यार गर तुम इस लड़की को जानते हो में तो बहुत अच्छी बात हैं अगर नहीं जानते हो तो आपके पास पांच सेकंड है बस दस पांच चा तीं दो एक तजकार दुमावा बनाउंगी यार इस बेसोरी लड़की का नाम है दिया नाग और जैसे का नाम है वैसे इसका काम है यानि कि जहर फैलाना दिया नाग मतलब जहर फैलाना उनunu लगता है यह नाच्टे में क्योंकि नॉर्मल इंसान की आवाज ऐसे नहीं हो सकती बिल्कुल भी तब ही तो इसकी आवाज ऐसे फट के बाहर आती एकदम से तो इसकी आवाज विडियो बनाओंगी यार देखो अइसी अरकते करोगी तो फिल्कुल तुम्हारे दूले की फट के चॉंसट हो जाएगी तो यार यह लड़की जो है टिक टॉक पर वीडियो बनाती है गाई और एक अंदाजा लगाओ मतलब किसके कितने फॉलोवर होंगे टिक टॉक पर है मतलब एक छोटा मोटा छोटा सा अंदाजा लगाओ कि कितने फॉलोवर हो सकते हैं इसके टू पॉइंट टू मिलियन बेहन चूद तो मतलब गैस इससे यह अंदाजा लग जाता है कि अगर इस दुनिया में कोई अखंड चूतिया पा कर रहा होगा ना तो साथ में उसके साथ दस लोग और मिलके उसको प्रत्साहित करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं और उसको फॉलोव कर देते हैं लेकिन फिर भी आर बहन चोट दो पॉइंट तीन मिलियन तो काईट पहले मैं सोचता था कि इसकी वीडियो बनाता कोन होगा जो सामने से इसकी वीडियो बना रहा होगा अगर ही इसकी सामने आती हो तो इसकी तो कान और गान दोनों फट जाती होगी तो फिर मैंने पता किया, मुझे पता लगा कि इस अबला नारी की शादी हो चुकी है, और इसकी जो वीडियो बनाता है इसका पती, मतलब ये दोनों गुलागार है हमारे कानों को खराब करने वाले, बेचारे बच्चे, वो भी इसके आसपास नहीं भटकते हैं, इसकी हरकते देखके, अगर कहीं दूर कोई बच्चा रो रहा होगा ना, तो उसकी मम्मे कहते हैं, सोजा बेटा, सोजा, नहीं तो गलाफ हडने वाली डायन आएगी है, और तुझे कच्चा चबा आजाएगा, और दोस्तों तुम्हें पता है, ये जंगल में वीडियो को बनाती है, क्योंकि अगर इसकी वाइज कोई नॉर्मल ही सुनेगा, तो वो तो वैसी मर जाएगा, तो इसलिए इसको जंगल में जाके वीडियो बनाना पसंद है, ताकि महाँ असको कोई सुनना सके इसके पती के लगा, और एक बात और दोस्तों ये फुकती है गांजा, और गांजा फुकने के बाद ऐसी अरकते करती है, अभी तो तुमने देखी लिए, बस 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 मेरे कान से खून निकल जागा यारब, और नहीं, यार सुबे से तुम्हारे दस कॉल आ गए है कि दिपक भाई मैं जेल में जा रहा हूं, मुझे बचाओ, वैसे वैसे, यार मुझे भी मेरी जिंदगी है, यार सलमान प्लीज आप मुझे जिने दो, यार मुझे पूर, मादा चोड, वो सुडिक नहीं तो, आब बोल, आब अचाओ, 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 दोस्तों, तुम्हें अभी गुड़ देखा है, गुड़, मीठा गुड़, आज तुम्हें मैं ऐसी गुड़ की डली दिखाता हूं, खाने का मन करेगा आपका भी, मुझे नहीं पता कोन है ये बहुत से डिका, आज ये बहनो, ये देश बदल रहा है, लेकिन कुछ लोगों का दिमाग नहीं बहुत से डिका, तो गाईज एक खुशकबरी आई टिक टोक पे, मैंने जब से ये वीडियो देखी इन दोनों की, तब से मुझे टिक टोक अच्छा लगने लगा, तो मैंने भी सोचा मैं वीडियो बनाऊ टिक टोक पे जाके, लेकिन फिर मैंने ये देख लिया, दो थार्थू लटका के जटका के चलती है, बटका के ध्यान मेरा, तेरे इस चलने पे मैंने कुछ लिखा है, पबलिक को दे दूगा गियान तेरा, टिक टोक वाले टक्टी थे और टक्टी रहेंगे, और अब हमारे हर्च भाई भी थरकतों पे आ गए है, लेकिन भाई गाइस, बहुत ही बढ़िया वीडियो बनाई है हर्च भाई ने, मजा आगे वीडियो देखके, आप भी देखना, हर्च बेनिवाल के चैनल पे जाके वीडियो उसकी जरूर देखना, मेरी भी देखनी है, मेरी भी पूरी आइन तक देखनी है, लेकिन गाइस, बहुत बढ़े वीडियो बनाई है, बहुत अच्छ एफ्टिंग के अर्च भाई ने, गुलाबी आखे, जो मेरी देखी, दिवाना हर दिल हो गया, सभालो खुद तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही, और वो जो यू लाइक वाला बटन है, कुछ भी करो मुझे वही मतलब नहीं है, तहस नहस कर दो उसे, पर वो नीला हो जाना चाहिए, लाइक हो जाना चाहिए, कमेंट, सब्सक्राइब कर देना, लेकिन वो बटन नीला हो जाना थे, थेंक्यू सो मच्च